पैन में इंक उते हैं 17 इसके बाद इंक खत्म हो जा सकते हो आप इसे 18 एकी वार मिली रहा है और उसी में कि अपनी बेस्टаж निख़ती छो ठेलन एक मावाम में जो इंक है उसको आप देख सकते हो टाइम की तरह reign कर दो नाइम हम सबके पास में लिमेटेट है। आप चाहो ना चाहो, वो इंक खतम होती ही चली जारहे है, क्योंकि पैन कभी रुखता नहीं है। आपको लगता है कि वो रुख गया है, लेकिन रुखता नहीं है। पैन तो चलता ही रहता है। और जैसे से चलता रहता है क्योंकि life चलती रहती है, life कभी रुखती नहीं है, आप अपने thought के level पर रुख सकते हो, लेकिन life नहीं रुखती है, body तो grow करती रहती है न, बुड़े होते रहते हो, मौत की तरफ जाते रहते हो, मतलब कि पता है क्यों इंक खतम होने वाली है एक द कुछ ऐसा लिखो न, कि आने वाली जो generations है, वो देख करेंगा है, मजा आ या, क्या लिखा है, यहीं नहीं, खुद को भी मजा आये पड़कर के, जो पैन में वो इंक खतम होने वाली होगी, कुछ दिन रह जाएंगे, और हमको दिख रहे दिए, दिन खतम होती चलिया रही ह होता है न, थोड़ी सी रह गई है, अब सिर्फ पांदस साल रहे गए हैं, ऐसे ऐसे कर रहे होते हैं, डॉक्टर के पाज जा रहे होते हैं, इसको ध्यान से समझ ले न, दोनों चीजों कनेक कर रहा हूं, ऐसे ऐसे चलने लग जाते हैं, घुटने को पकड़ करके, जैसे पै को यूज कर रहा हूं, कुछ और अपनी लिखावट को इंप्रूब करने के लिए, लगा, I'm not contented, right, I'm not contented with what's written, आप समझे हैं, मैंने कुछ लिखा था 10 साल पहले, और आज लिख रहा हूं, तो वो जुर आज लिख रहा हूं, वो बेंचमार्क है, पैन तो बीच में भी ख तूट सकता है, इसलिए मैं कह रहा हूं, कि कभी भी अपनी खुशी को, या सैटिस्फाक्शन को पोस्पोन मत करो, अपनी जिदगी के हर मुमेंट को इस तरीके से जियो, कि अगर अगले मुमेंट में सब कुछ खतम भी हो जाए, यानि कि वो पैन तूट जाए, या फिर इ अगर ये पैन तूटता भी है, तो तूट जाए, मौत से कौन डरता है, कभी सोचा है, मौत से वो डरता है, जिसने कभी जिन्दी को जिया ही नही है, मेरी इंग खतम हो जाए, उससे कौन डरता है, जिसने कभी कुछ डंका लिखा ही नही है, उस पैन को डंक से यूज किया ह है अभी मौत आते है तो अभी आ जाए क्योंकि I've lived my life completely, every single moment of my life completely हो सकता है आप इस बात को समझ पाओ नहीं समझ पाओ I'm not too sure कोई पंची है, वो क्यों पैदा हुआ है अगर तो उड़ा ही नहीं पूरी जिंदिगी के लिए तो तो उसके अंदर एक उमीद रहेगी कि हाँ मैं किसी दिन उड़ूंगा तो उसको मरने का डर लगेगा अभी तो मैं उड़ा ही नहीं लेकिन अगर वो पंची एक बार पूरी तरह से उड़ गया जिस लिए वो पैदा हुआ था वो काम हो गया ना खदम और जब वो ऐसे जियेगा तो वो मौत के साथ जियेगा यानि जिन्दगी और मौत अब उसके लिए अलग-अलग नहीं अब बहुत डीप हो जाएगा अगर मैं टच करूँ हमादा आप पकड़ पाऊगे मौत सुनके ही आप लोग डरने लगे हूँ मौत मौत क्या बात है बात है बात समझे में आ रही है असली जिन्दगी वो है जहां पर कि आप अपने जिन्दगी के हर पल को मौत के साथ जियेगा मौत मतलब क्या मौत किसे कहते हैं कुछ छूट जाता है उसको मौत बोलते है सब कुछ छूटने से डरते हैं ना, कि छूट जाएगा, तो छोड़ने से कौन डरता है? जिसने कभी पूरी तरह से किसी चीज़ को पकड़ा ही ना हो, वो छोड़ने से डरता है, जिसने आदा दूरा पकड़ा हो, For example, आप यहाँ पर आए, आज आपको बड़ा अच्छा लगा पूरी तरह से अपना 100% आपने यहाँ पर दिया अपनी 100% अटेंशन दी 100% आप यहाँ पर थे इसी तरह से अगर एक साल बाद भी आप जहाँ पर भी हो जो भी कर रहे हो, वाँ पर 100% हो तो क्या इस मुवमिंट की याद बाखी रहेगी यह मुवमिंट मर गया ना लेकिन यह कब जुन्दा रहेगा यह कब आपको तंग करेगा इसकी मेमरी कब रहेगी जब एक साल बाद आप अपनी लाइफ को पूरी तरह से नहीं जी रहे हो गए तब आपके पास में इसकी याद बनी रहे जाएगी यहां की जो भी फोटोग्राफ शूट होने वाली है उसको देखकर करें तो आप कहां जी रहे हो आप पास्ट में जी रहे हो और फिर आपके अंदर एक उमीद पैदा होगी कि शायद फिर से इनके सेशन में मुझे जाने का मौका मिलेगा तो फिर मेरे को उतना ही मज़ा आएगा जितना मेरे को पांच साल पहले आया था ऐसे नहीं जीते हम अपने माइंड को जहांक करके देखो कि मैं उस हिल स्टेशन पे गई थी अपने फ्रेंड्स के जाथ में कितना मज़ा आया था मेरे सारे फ्रेंड्स रेलेटेस हम सारे भाई भेन इखटे थे और बड़े मज़े किये थे हमने वहाँ पर उस शादी में अब फिर वो पांच साल बाद उसकी शादी आएगी तो उसमें इतना मज़ा आएगा लेकिन आता नहीं है हम आते हो ना हम ऐसे जीते हैं इसलिए हम मौत से डरते हैं देखो कितना मज़दार है अगर एक पंची पूरी तरह से उड़ रहा है तो जिस वक्त उड़ रहा है उसके माइंड में मेमरी है कि एक साल पहले वो उड़ान क्या थी वो उड़ान भी परफेक्ट थी और ये उड़ान भी परफेक्ट है दिर इस नो कंपारिजन बिट्विन इस तू उड़ान अगर आपको ये बात समझ आ रही है जो बात मैं कह रहा हूँ अपनी लाइफ के हर मौमेंट को आप पूरी तरह से जी रहे हो तो वहाँ पर मेमरीज के लिए कोई गुझाईश होती ही नहीं है जब भी आप कोई भी काम पूरी तरह से कर रहे होते हो तो वहाँ पर पास्ट की मेमरीज नहीं होती है आप पूरी तरह से उस मौमेंट में होते हो वहाँ पर कोई फ्यूचर नहीं होता है future का डर नहीं होता है हाई बात पगड़ में तो आप time से उपर उठ जाते हो you live in a timeless state when you are absolutely there in that moment झालते हो आप उपर के ढालते हो तो दो झालते हो अबो में ढ़ी आपड़ में झालते हो झाल झाल